हेलो एवरिवन आज मैं अपने केलेसिया रिपेंस के प्लांट को रिपॉर्ट करने जा रही हूँ तो मैंने इसे इस तरह के जो 8 इंच का पॉर्ट आता है इसमें मैंने लगा रखा है लेकिन केलेसिया रिपेंस का जो प्लांट होता है इसकी जो रूट्स होते हैं वो बहुत ज्यादा अंदर तक pot में नहीं जाती है इसकी roots जो होते हो बस उपर-उपर ही रहती है तो मैंने सोचा है कि मैं इसे एक bonsai pot में डाल देती है तो ये देखे हैं ये मेरे पास एक bonsai pot है आज मैं इसमें ही अपने कलेसिया रिपेंस का plant को report करने जारी तो ये plant जो है ये इसमें बहुत अच्छे से fit भी हो जाएगा और grow भी असानी से करेगा इसको फैलने के लिए जगे भी बहुत अच्छी से मिल जाएगी और आप इसे hanging basket में भी लगा सकते है तो सबसे पहले मैंने bonsai pot पे एक छोटी से ठिक्री रग दिये जिसे कि मिट्टी जो है वो बिल्कुल एक बारे में ना निकल जाए और अभी मैं आपको इस plant में से इस तरह मिट्टी निकाल के दिखाते हूँ आप देखेंगे नीचे बिल्कुल भी roots नहीं पहुची है इसकी जो roots होती है वो बस ऊपर यूपर रहती है आप चाहें तो बहुत एजली इसकी चोटी सी cutting भी बस roots से आप निकाल के इससे लगा सकते है यह देखेंगे उपर सबसे पहले मैं नीचे से जो इसकी soil है ना इसको अच्छे से remove कर देती हूँ क्योंकि नीचे बिलकुल भी roots नहीं है तो roots को damage होने का कोई खत्रा नहीं है बहुत असानी से इसकी soil है वो निकल जाएगी तो चारो तरफ से जो इसकी soil है सबसे पहले मैं इससे अच्छे से निकाल दूँगी और फिर मैं इसे spot में लगा दूँगी तो जो यह time होता है न फरवरी लास या जो मार्च स्टार्टिंग में 15 मार्च तक का जो time होता है बहुत अच्छा time होता है अगर आपको किसी भी अपने plant को report करना है तो उनके जैसे die back जहर में जाने की या फिर उनके खराब होने के जो chances होते हो बहुत कम होते यह देखे मैंने चालो तरफ की उसकी जो और मिट्टी इसको निकाल लिया निकालने के बाद इसको मैं हाथों से थोड़ा सा तोड़ लूँगी थोड़ा सा सॉफ्ट कर लूँगी उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा कंपोस्ट मिक्स करूँगी ये Compose जो है इसमें मैंने Vermicompose, Neem, Kali, Bone Mill, और Fungicide को Mix किया है और मैंने इसमें थोड़ा सा Sea Beat Fertilizer भी डाला है इन सब को डालके मैंने इसमें ये Fertilizer तयार किया है इसको मैंने मिठ्टी में Mix कर दिया अब मैं इस तरह से इस Plant को इस पर रख दूँगी plant को रखने के पाद जो इसके soil है ना इसको थोड़ा-थोड़ा मैं तोड़ दूँगी जिससे की नीचे से वो जो है वो balance हो जाए और अच्छे से जो soil है उसमें mix हो जाए क्योंकि इसको बढ़ने के लिए थोड़ा नीचे soil चाहिए और इसमें soil है यह बहुत अच्छे से अब ग्रो भी होने लगेगा और इससे पूरा फैलने के लिए अच्छे से जगे भी मिलेगी hanging basket में भी यह plant बहुत अच्छा लगता है बहुत अच्छे से hang करता है तो kelysia ripens का जो plant है वो summer का भी बहुत अच्छा plant है जब आप इसे थोड़ा से एड़ी अरिया में रखेंगे और winter में भी यह बहुत अच्छे से ग्रो करता है तो इस तरह से मैंने इसको report कर दिया आप म मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा अब हम मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक ये लिए बाई